जब Haris Rauf ने Australia में टेस्ट सीरीज खेलने से मना किया था, उसी वक्त Haris Rauf पर बैन लगा देना चाहिए था, लेकिन देर आए दुरुस्त आए। हालांकि Pakistan के सबसे करप्ट मिनिस्टर्स में से एक मोहसिन नकवी इस समय पीसीबी के चेयरमैन हैं और Pakistan के लोग बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं कि मोहसिन नकवी कैसे इंसान है, लेकिन अब वो पीसीबी के चेयरमैन है तो थोड़ा अदब से मुझे बात करनी पड़ेगी। और देखें, उनके आते ही चेयरमैन बनते ही वो सबसे पहले Haris Rauf का जो central contract है उसको टर्मिनेट कर दिया है। central contract से जो है Haris Rauf को हटा दिया गया है। अब central contract में Haris Rauf का नाम नहीं है और साथ ही 30 जून 2024 तक किसी भी बाहरी लीग में खेलने से प्रतिबंध, उन पर बैन लगा दिया गया Haris Rauf पे। उनकी गलती यही थी कि जब उन्हें टेस्ट सीरीज के लिए मौका दिया जाना था और जब उन्हें अप्रोच किया गया था कि क्या आप टेस्ट सीरीज खेलेंगे, तो उन्होंने साफ तौर पे मना कर दिया था और बोला था कि भाई मुझे वर्कलोड मैनेज करना है और मैं टेस्ट सीरीज नहीं खेल पाऊंगा। आमतौर पे हर खिलाड़ी का सपना होता है कि वो अपने देश के लिए टेस्ट क्रिकेट में कम से कम वो प्रतिनिधित्व करे, टेस्ट क्रिकेट ज्यादा से ज्यादा खेले। लेकिन Haris Rauf के मन में यह था कि बीबीएल में अच्छे खासे पैसे मिलते हैं, चार ओवर की गेंदबाजी करनी पड़ती है, मिनिमल मैच मिनिमल मैचेस आपको खेलने को मिलेंगे और वहां से आप ज्यादा से ज्यादा डॉलर्स कमा पाएंगे। तो ज्यादा डॉलर्स कमाने के चक्कर में बहुत सारे पैसे जो है Haris Rauf के डूब गए हैं, क्योंकि central contract में जब आप रहेंगे ही नहीं तो एक तरीके से आपका बहुत भारी नुकसान हुआ है, प्लस बैन भी अब आपको झेलना है। हालांकि आगे पीएसएल है, इससे ज्यादा आहत नहीं होना चाहिए, लेकिन Haris Rauf के बारे में एक बयान जरूर आया था कि Haris Rauf जो है जब उन्हें टेस्ट सीरीज के लिए बुलाया गया था और इतना ज्यादा क्रिटिसिज्म उनकी हुई थी, तो वो ये कहना चाह रहे थे, वो ये कह रहे थे कि आ, क्या कहता है कि मैं तो क्रिकेट छोड़ने का प्लान बना लिया था क्योंकि मुझे पर सबसे ज्यादा तनकीद हो रही थी, लोग भला बुरा मुझे कह रहे थे। मैं पहली बात तो ये कि आप इकलौते ऐसे खिलाड़ी नहीं हैं जिन पर तनकीद होती है, आप ऐसे खिलाड़ी इकलौते नहीं हैं जिन पर क्रिटिसिज्म होता है, इतना ज्यादा झेलना पड़ता है। आप अपने फॉर्मर कैप्टन को ले लीजिए, बाबर आजम को, उन पर क्या क्या नहीं गुजरा है वो आप बहुत अच्छे तरीके से जानते भी हैं और बहुत अच्छे तरीके से आपको पता भी होगा। और अगर ऐसी छोटी मोटी क्रिटिसिज्म से अगर आप संन्यास लेने पर उतर आए तो मेरे ख्याल से अब तो Haris Rauf को जितनी जल्दी हो वो संन्यास ले ही लेना चाहिए, रिटायरमेंट बहुत जल्दी ले लेना चाहिए, क्योंकि central contract से हटा दिया गया, प्लस तनकीद भी हुई है आप पे, तो आप ज्यादा डिप्रेशन में जाओगे, है ना। तो आपको मेरे ख्याल से संन्यास ले लेना चाहिए, लेकिन ऐसा करेंगे या नहीं करेंगे आने वाला वक्त बताएगा। लेकिन अगर ऐसा होता है तो हो सकता है कि Pakistan से और भी कई खिलाड़ी आएंगे जो संन्यास लेकर जो है खुद को बोल देंगे कि भैया टाटा बाय बाय, हम बाहरी लीग खेलेंगे, आप मुझे एनओसी दे दो, Pakistan के लिए मैं नहीं खेलूंगा। तो Haris Rauf के साथ मोई मोई हुआ है और मोई मोई करने वाले कौन है? तो मोहसिन नकवी साहब है। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद। आप मुझे बताएं कि Haris Rauf के साथ जो हुआ वह सही हुआ है या गलत हुआ। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।